हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब ठीक हैं। आज हम लोग अपनी mercury की जो अगर फ़र्स्ट हाउस में mercury अगर फ़र्स्ट हाउस में हो तो क्या रिज़ल्ट देता है उसके रिगार्डिंग आज हम फिर से बात करेंगे। आज हम Leo ascendant के रिगार्डिंग बात करेंगे कि अगर Leo ascendant में mercury अगर फ़र्स्ट हाउस में हो तो क्या रिज़ल्ट देता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। बात करने से पहले मैं ये बता देता हूँ, जैसे मैं हर बार बताता हूँ वीडियो के शुरू होने से पहले, कि अगर आप अपनी फ्री kundli reading करवाना चाहते हैं तो अपने डे, अपना date of birth, time, place, नाम, अपने दो सवाल आप मेरे को डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे फॉरवर्ड कर सकते हैं। थर्टी जुलाई तक का टाइम है, तीस जुलाई तक अगर आप अपना डिटेल फॉरवर्ड करेंगे तो मैं आपकी फ्री kundli reading करने की कोशिश करूँगा। उसमें आपकी मैं दो सवालों का सवालों का जवाब देने की कोशिश करूँगा। सिलेक्शन हुआ कुंडली का तो आपके सवालों के जवाब मिलेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस में डाल दूंगा और आप चाहें तो उस अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपके सवालों का जवाब मिल जाएगा। व्हाट्सएप करिए डिस्क्रिप्शन में अपने डिटेल्स को और चैनल सब्सक्राइब करिए। चलिए फिर हम वीडियो लेके शुरू कर देते हैं mercury को लेके। अगर mercury अगर फ़र्स्ट हाउस में बैठा हो, Leo ascendant का हो तो क्या रिजल्ट देगा? लियो एक्चुअल में सन रूल करता है, इसका लगन लॉर्ड सन होता है, सन इसको रूल करता है। और अगर mercury अगर फ़र्स्ट हाउस में बैठ जाए तो सन और mercury एक देखा जाए तो न्यूट्रल माने जाते हैं, ज़्यादा पॉजिटिव नहीं होते और ज़्यादा नेगेटिव नहीं होते, थोड़ा नेगेटिव की तरफ टिल्ट होता है, लेकिन फिर भी हम इसको न्यूट्रल ही मानेंगे पोजीशन को। mercury यहाँ पे सेवेंथ हाउस को देखेगा जहाँ पे इलेवन नंबर लिखा हुआ है, शनि का घर है, तो कम्युनिकेशन यहाँ पे mercury की वाइफ के साथ या बिजनेस डीलिंग में अच्छी रहेगी लोगों के साथ में। यहाँ पे अगर देखा जाए तो mercury थर्ड हाउस मतलब और सिक्स्थ हाउस जहाँ जहाँ लिखा है उन दोनों हाउसों को रूल करता है, जेमिनी और वर्गो को रूल करता है। और यहाँ पे सेकंड हाउस का ओनर और इलेवेंथ हाउस का ओनर होके फ़र्स्ट हाउस में बैठा हुआ है। अगर इलेवेंथ हाउस से देखा जाए तो यहाँ पे अगर पार्टनर और बिजनेस की तरफ से देखा जाए तो आप बिजनेस और पार्टनरशिप में अच्छा काम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पंचमेश होके बिजनेस के घर से या पार्टनर के घर से देखा जाए तो पंचमेश होके यहाँ बैठा हुआ है, अष्टमेश होके सप्तम में बैठा हुआ है, तो वहाँ से भी पॉजिटिव ही है, ज़्यादा नेगेटिव नहीं है। जो भी नेगेटिविटी है एट्थ हाउस की उसको यहाँ पे ख़त्म कर रहा है। यहाँ पे थोड़ी सी कम्युनिकेशन आपको प्रॉब्लम दे सकती है, आपकी कम्युनिकेशन थोड़ी सी एग्रेसिव हो, मतलब थोड़ी सी एग्रेसिव होगी और थोड़ा सा ये भी हो सकता है जी कि आप ज़्यादा बोलने वाले हों, तो थोड़ा सा अपने कम्युनिकेशन पे कंट्रोल रखिए, या आप बिल्कुल आपकी कम्युनिकेशन में ही दिक्कत आ रही हो तो इन दोनों चीज़ों में से दोनों में आप बिल्कुल एक्सट्रीम ऊपर या एक्सट्रीम नीचे होगा, तो उस चीज़ को थोड़ा सा कंट्रोल पे रखना आपको सीखना पड़ेगा। अगर आप कम कम्युनिकेट करते हैं या अपनी फीलिंग को अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते हैं तो वो आपको सीखना पड़ेगा, और अगर आप कम्युनिकेशन ज़्यादा करते हैं तो आपको उसमें लिमिट लानी पड़ेगी, थोड़ी सी कंस्ट्रेंट लाना पड़ेगा। दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो आपका मैं आपको एडवाइस यही दूंगा जी कि आपको अपनी कम्युनिकेशन पे थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। हालांकि यहाँ पे बैठा हुआ mercury अगर सेकंड हाउस का ओनर होकर बैठा हुआ है तो अपनी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी और अपने सारे के सारे फिक्स एसेट के लिए पर्सन अपनी मेहनत से बना लेगा, अपने लिए सब कुछ कर लेगा, उसके अपने बन, अपना सब कुछ हो जाएगा, अपने लिए ही यूज़ करेगा। जब अगर सेकंड हाउस का ओनर 1st house में जाके बैठ जाता है तो कम्युनिकेशन से वो अपनी फिक्स एसेट्स की थोड़ी सी हानि कर सकता है या कुछ लॉसेस कर सकता है, इसलिए अपनी कम्युनिकेशन पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे सेकंड हाउस का ओनर 1st house में बैठा है तो थोड़ा नेगेटिव असर देगा और कुछ ज़्यादा अच्छा अच्छी लगन में नहीं बैठा है, सूर्य के साथ उतनी अच्छी फ्रेंडशिप नहीं है। इलेवेंथ हाउस का बैठा हुआ है तो विश, अपनी चाहत, इनकम सब कुछ देगा mercury यहाँ पे 1st house में बैठा हुआ, और यहाँ से आपको अच्छी mercury की दशा अंतरदशा में अच्छी खासी इनकम होने की चांसेस है, लिक्विड एसेट के अच्छे चांसेस बन जाते हैं। साइमल्टेनियसली हो सकता है बड़े भाई बड़े बड़ी बहन या बड़े भाई के साथ रिलेशनशिप अच्छा रहे, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हो। यहाँ पे साइमल्टेनियसली देखा जाए तो वाइफ के साथ भी अच्छा रिलेशनशिप रहेगा, वाइफ के साथ कम्युनिकेशन में अच्छा रहेगा, अगर उनको आप समझ के चल, उनके साथ आपकी समझ अच्छी रहेगी, आप उनके साथ कम्युनिकेशन अच्छा बनाए रखेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। साइमल्टेनियसली बिजनेस के लिए भी ये कुंडली बिजनेस के लिए अच्छी हो जाती है, लियो एज एन लीडर कुंडली होती है। और अगर आपकी कम्युनिकेशन, अगर आप mercury यहाँ बैठ जाता है तो mercury यहाँ पे बैठा हुआ आपको एक बिजनेसमैन बनाने की कोशिश करेगा। आपकी बिजनेस या आपका जो भी स्ट्रक्चर होगा उसमें आप लीडरशिप रोल पे रहेंगे और ये आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो ये था मेरा रीडिंग। अगर mercury में, सॉरी, अगर Leo ascendant में अगर mercury 1st house में बैठे तो क्या रिजल्ट देगा।